आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हम लोग का क्वेश्चन में दिया करा कि oscillating electric and magnetic vector जो होता है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक वेक्टर जो होता है electromagnetic wave में, वो ओरिएंटेड होता है किस डायरेक्शन में, ठीक है। तो हम जानते हैं कि हमारा इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड जो होता है वो हमारा परपेंडिकुलर ओरिएंटेड होता है, ठीक है। ये हमारा परपेंडिकुलर, ये जेड एक्सिस मान लेते हैं, इसको एक्स एक्सिस मान लेते हैं और इसको वाई एक्सिस मान लेते हैं, ठीक है। तो हमारा मान लीजिए अगर इलेक्ट्रिक वेव हमारा ऐसे जा रहा है, ठीक है, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हमारा ऐसे जा रहा है, ठीक है, तो हमारा मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो कुछ इस तरह से जाएगा, परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस के अगेंस्ट, ठीक है। इसका मतलब है कि मैग्नेटिक फील्ड का अगर ये मैग्नेटिक फील्ड मान लें, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा ये होगा, तो दोनों के बीच का एंगल जो होगा वो 90 डिग्री होगा, ठीक है। और electromagnetic wave में जो है ये दोनों इन फेज में होते हैं, ऑटो फेज में नहीं। तो ये जो ये वाला जो ये वाला बी जो है ये बेसिकली एक्स एक्सिस को क्रॉस कर रहा है जेड के जेड जेड प्लेन में, और इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो वाई प्लेन में, ठीक है। तो ये दोनों परपेंडिकुलर है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में इलेक्ट्रिक और, और मैग्नेटिक वेक्टर जो है वो इन फेज में होते हैं, ठीक है। ये प्रॉपर्टी है दोनों का, मतलब मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड इसी फॉर्म में पाए जाते हैं। तो अब हम ऑप्शन चेक कर लेते हैं क्या क्या दिया है। तो ऑप्शन में दिया है कि सेम सेम डायरेक्शन नहीं, फेज डिफरेंस नहीं, करा same direction and in phase नहीं, परपेंडिकुलर डायरेक्शन है, mutually perpendicular direction and are in phase है, इन फेज में और सेम है, तो हमारा ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा। म्यूचुअली परपेंडिकुलर तो दिया पर करा कि डिफर बाय फेज 90 डिग्री नहीं, 90 डिग्री से फेज नहीं डिफरेंस होता, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन थ्री जो है यही हमारा करेक्ट आंसर है, ये हमारा ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।